निमस्चाह स्थ आप सभी का सिलसला बंजारोका में नहीं हूं आपके साथ अखिलेश रटी और सिलसला बंजारोका में एक बाद फीर से लेकर आ गया हूं आप सब केलिए की TripleTR Bंजार का अपडेट जानेंगे कि आज सुभा के कारुबाई सेथ में कमुनिटी बजार कैसा खुलता हुए नदर आ रहा है किस कमुनिटी के अंदर कितनी मनी तेजी के साथ कारुबाई दर्च किया जा रहा है और एक्सपर्ट्स क्या बता रहें कि आगे जाकि किस कमुनिटी के कैससीर से. हम देख रहे हैं कि कैससीर काowych अक्टूबर वाया थथ, 3300 पर कारूबा करता हो नजडर आ रहा है और 3300 का हाई लगा चूका 1.50% की तेजी है, हम देख रहे हैं कि आज कैससीर का जो अक्टूबर वाय थे हैं, अच्छे लेवल्स पर खुलता हुँ नजर आ रहा है और यह जो लेवल्स हैं से त्रेसर सो के उपर के यही दढ़ शाते हैं कि कैसर में आने वाले दिनों में अभी और तेजी बनती ही नजर आ सकती है जानकार भी लगातर यही बता रहे हैं कि कैसर सीर की जो कीमते उन में पिछले साल के मुकाबले और 6.3 माकँ टक कम हुआ है. कि दोजर बीस एक्टेर के अंदर. जिसकी वज़ासे कैसा सीर की कीमतवं में तेजी देखने को मिल सकतीए और निर्यात माझ भी अच्छी कासी ही देखने को मिल रही है. तो overall उजहान कैसे सीर की कीमतों में तेजी का यह कीमते अभी आगे में जाके 63-100 से लेकर 67-100 का लेवल दिखलाती भी नजर आ सकती है अभी experts कैसा मानना है यह से बात करें अगर बिनौला खल की तो बिनौला खल का डिसमबर वादा देखने 24-55 पर कारवा करता हुँ नजर आ रहा है हलकी सी करेक्शन है बिनौला खल की कीमतों में हमने एकदम से नर्मी आते वे देखिए अभी बिनौला खल में दुबारा वाल एकदम तेजी वाले लेवस देखना अभी उसमें थोड़ा वक्त देखने को मिल सकता है क्योंकि लगातार मान के चले की 6 मैने से बिनौला खल की कीमतों में तेजी ही देखिए हम देखने की कल के मुकाबले आज देनी की कीमतों के अंदर आज एक अच्छी खासी तेजी बनती भी नज़र आई है दनी की कीमतों के अंदर एकदम से उच्छाल देखने को मिल रहा है जानकारों का मानना है कि एक शॉट कमरिंग मूव है और दनी की कीमतों में अभी इंटर डे में अच्छी खासी तेजी भी देखने को मिल पाएगी बात करें हैं से अगर जीरे की तो जीरे का अक्टूबर बाद देखने की 14,885 पर कारवा कर रहा है और 14,890 का ही लगा चुका है हम देखने हैं कि जीरे की कीमतों में एक फिर से तेजी बनती भी नजर आ रही है दरसल जीरे का जो निरियात है उसके अंदर एकदम से उच्छाल देखने को मिला है और कुछ तेवारी मांग के चलते भी जीरे की कीमतों में तेजी देखने को मिल रही है बावजूद इसके की जो स्टॉक है जो सप्लाई है जीरे की घरेलू बजार के अंदर हाजिर बजारों में वो परियापते अच्छी खासी है आदा माल स्टॉकिस्तों के पास है आदा माल किसानों के पास है जिसकी वजा से देख रहे हैं कि जीरे की कीमतों में तेजी देखने को मिल रही है और एक्सपर्ट अभी ऐसा बता रहे हैं कि आगे आगे जैसे फेस्टिवल डिमांड बढ़ती जाएगी जीरे की कीमतों में घरेल उस्तर पर तेजी देखने को मिलती रहेगी और इसी के साथ जीरे का जो एक्सपोर्ट है उसमें भी तेजी देखने को मिल सकती है आखड़े जीरे के एक्सपोर्ट के अच्छे खासे निकल के सामने आ सकते हैं जिसकी वज़ा से जीरे की कीमतों में आभी और उच्छाल देखने को मिल सकता है 15,000 के आसपास हम अल्रेडी देख रहे हैं हो सकता है कि festival demand आते आते और अगर निर्यात मांग अच्छी खासी बढ़ती है इन levels पर उचे स्तर पर तो हो सकता है कि 15,000 का भी आंखड़ा जीरा ये पार कर जाए इसी के साथ बात करें आज से अगर हल्दी की तो हल्दी का हल्दी देख रहे हैं कि आज NCDX पर हल्दी इस वक्ट जो कारवाबाकरती मि नज़र आ रही है 7,584 पर कारवाबाकरती मि नजर आ रही है 86,708 का high लगा चुकी है और पौन एक फीसदी की तेजी हल्दी के अंदर बंती भी नजर आ रही है हम देख रहे हैं कि आज हल्दी कल के मुकाबले थोड़ी तेजी के साथ कारवा करती भी नजर आ रही है हाला कि सपोर्ट लेवल पर ही है बाउनरी लाइन पर ही है अपने सपोर्ट लेवल पर लेकिन कल के मुकाबले थोड़ी बढ़त आज हल्दी के हैं उनका ऐसा मानना है कि हल्दी की जो बुवाई है आने वाले सीजन में आगामी सीजन में अच्छी देखने को मिल सकती है क्योंकि बारिश से बुवाई में बढ़ोती देखने को मिल सकती है और अगर बुवाई बढ़ेगी रखबा बढ़ेगा तो उतपादन भी हल्दी का वरता हो नजर आएगा तो इसलिए थोड़ा बहुत सेंटिमेंट मार्किट में हल्दी का एक हलकी सी नर्मी में देखने को मिली है लेकिन ओवरोल रुजान हल्दी में भी तेजी का यह हल्दी की कीमते जादा नीचे जाती भी नजर नहीं आएगी अगर डाउन फॉल में भी जाता है तो ओवरोल हल्की फुल की तेजी हल्दी की कीमतों में भी देखने को मिलती रहेगी इसके साथ बात करें याज से अगर गौर का अंप्लेक्स की तो देख रहे हैं कि गौर का अक्टूबर वाइदा 10,360 पर कारवा करता हो नजर आ रहा है पॉनेक फीजदी की तेज आज भी गौर गम 10,000 की उपर सिस्टीनों के चल रहा है और गौर सीर 6,300 के उपर अब ये जो आखड़े हैं लागातार आज हफते के चौते कारुबारी दिन देखने को मिले हैं अच्छे कासे तेजी है गौर गम गौर सीर की कीमतों में आपको पता दें कि ये आखड़े स कीमतों में एक्सपर्ट अभी तेजी ही बता रहे हैं मोतिलाल ओस्वाल के वाइस प्रेसिडेंट अमिच सजेजा के मुताबिक गौर गम की कीमते आने वाले दिनों में 12,100, 12,200 तक का लेवल दिखा सकती है और गौर सीर 7,100, 7,000 का भी लेवल दिखलाता है नजर आ सकता है तो गौर गम की कीमतों में एक्सपर्ट के अकॉर्डिक अभी तेजी का ही रुजहान है आगे बढ़ते हैं बात के लेते हैं यहां से अब एडिबल ओल कॉंप्लेक्स की तो देख रहे हैं कि आज मस्तर सीर का अक्टूबर वादा 8,622 पर कारुबा करता हो नजर आ रहा है पौन एक फिज़दी की तेजी के साथ और रिफाइन सोय तेल का अक्टूबर वादा 1328 पर है एक फिज़दी की तेजी बंती भी नजर आईए सोय बीन का अक्टूबर वादा 1330 पर कारुबा करता हो नजर आ रहा है सवाइक फिज़दी की तेजी के साथ हम देख रहे हैं कि मस्तर सीर के अंदर यानि सर्सो के अंदर जो हमने 8,800, 8,900 तक की लेवल आते भी देखे थे अब वो लेवल्स देखने को नहीं मिल रहे हैं ऐसा कह सकते हैं कि सर्सो की कीमतों में हाजिर बाजार में NCDX पर उपरी सरों से एक मुनाफ़ा वसूली बंती भी नजर आई है उपरी लोगों ने अपना प्रॉफिट बुक किया है जिसकी वज़ा से हम देख रहे हैं कि प्रॉफिट दे रही है इस समय वो सर्सो ही है यानि कि मस्तर सीड ही है मस्तर सीड में consistency के साथ हमने एक तेजी आती भी देखिये ऐसा नहीं हुआ है कि गौरगम और गौवा सीड की तरह मस्तर सीड की यानि सर्सो की जो कीमते एकदम से उच्छाल मार रही है अगर तेजी आ ताब इक सरसो की कीमतों में 9000 तक की भी लेवल्स आने वाले दिनों में देखने को मिल सकते हैं, जिससाब से सरसो की जो स्टॉक है अब वो धीर धीर कम होता हुआ नजर आ रहा है, पांच से छे महीने का समय है, अभी सरसो आने में और किसानों ने अपनी सरसो रोक के रखी दीरे-दीरे मंडियों में लेकर आ रहे हैं, जिससे की मंडियों में आवग भी कम देखने को मिल रही है, डेली खपत के मुकावले जितनी पूरे देश में खपत होती, उसके साब से पूरे देश में दैनिक आवग का भी कम देखने को मिल रही है, जिसकी जिसकी सरसो की कीम बजार पर पढ़ता हुए नजर जरूर आया है लेकिन जो सप्लाई है इंडोनेशिय और मिलेशिय की तरफ से सीपीओ की वह भी तेज होती भी नजर आई जिसकी वज़ाद सीपीओ का बजार भी कही ना के रुलकता हुए नजर आया था और देख रहे हैं कि आज लेता हुए नजर नहीं आ रहा है जैसे हमने पहले आते वह देखा था कि 8000-9000 तक के भी लेवल सोईवीन की कीमतों में देखने को मिलेते हैं उस समय यह खबर ने निकली थी कि जो सोईवीन की सोइंग एरिया है यानि जो रगबा है घटा है क्योंकि बीजों की काफी किल लेकिन किसानों ने महंगा भीज खरीद कर भी सोईवीन करी है रगबा बड़ा है और अब सोईवीन की बुवाई जो है वो पिछले साल के रिकॉर्ड लेवल पर ही देखने को मिल पाएगी जिसकी वज़ाद सोईवीन की कीमतों में अभी एक नर्मी वाला रूख देखने क को मिल रहा है और विदेशों के अंदर भी सोईवीन की कीमतों में एक नर्मी देखने को मिल रही है तो यह था एक चोटा से क्रिशी फचल वज़ार का अफडेट कि कौन सी क्रिशी फचल किस बापर कारवा करती भी नज़र आ रही है और उस पर एक्सपर्स क्या रहा है कि क्या बता रहे हैं किस क्रिशी फसल के अंदर आगे जाके क्या लावस देखने को मिल पाएंगे और कितनी मंदी तेजी देखने को मिल पाएगी फिलाल सिलसला वजार का में बस इतना ही नमस्कार